यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है वो किस फॉर्मूला के साथ मैच होता है, तो तुम देख सकते हो कि यहाँ पे जो ये पहला टर्म है ये दोनों सेम है और ये आखिरी टर्म भी सेम है, लेकिन ये जो बीच का साइन है यही अलग-अलग है। इसका मतलब ये कौन सा फॉर्मूला है, A plus B and A minus B, जिसका मतलब होता है A square minus B square. तो अभी सिंस क्वेश्चन तो इस फॉर्म में दिया हुआ है, तो जो आंसर निकालना होगा हमें ये फॉर्म को यूज़ करके ही निकालना है। So A square minus B square, तो यहाँ पे जो ए का वैल्यू है वो कितना है, टू रूट थ्री है, और जो बी का वैल्यू है वो रूट फाइव है। तो यहाँ पे क्या करना है, A square, so two root three whole square minus root five square. तो अभी इस चीज़ को देखो, यहाँ पे जो ये टू है और ये स्क्वायर है, सो टू का एक बार स्क्वायर होगा मल्टीप्लाई दिस रूट थ्री, इसका एक बार स्क्वायर होगा माइनस रूट फाइव स्क्वायर, जिसका आंसर होता है फाइव। सो यहाँ पे टू स्क्वायर होगा फोर, रूट थ्री का स्क्वायर होता है three minus five, so four into three will give twelve minus five which give seven, और ये है तुम्हारा आंसर।